नमस्कार बच्चों, आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel Prateek teach 2.0 में। आज हम देखेंगे क्लास ट्वेल्थ के लिए एक बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि हिंदी का है। चलिए तो हमारा प्रश्न है, मातृभाषा व राष्ट्रभाषा में चार अंतर बताइए। चलिए तो फर्स्ट है हमारा मातृभाषा। इसमें हमारा फर्स्ट है, मातृभाषा किसी व्यक्ति के जन्म स्थान की भाषा होती है। जैसे कोई व्यक्ति जिस जगह पैदा होता है तो उसकी वहाँ पर बोली जाने वाली भाषा को मातृभाषा कहा जाता है। चलिए, राष्ट्रभाषा में हमारा फर्स्ट है, राष्ट्रभाषा संपूर्ण राष्ट्र की भाषा होती है। हमारा राष्ट्र जैसे कि भारतवर्ष है, हमारे भारतवर्ष में जो भाषा बोली जाती है उसे राष्ट्र की भाषा कहा जाता है। सेकंड है मातृभाषा में हमारा, मातृभाषा अपने क्षेत्र की शिक्षा और शासन की भाषा होती है। ये जो मातृभाषा होती है वह अपने क्षेत्र, जैसे कि आप लोगों का क्षेत्र जैसे जबलपुर है, छतरपुर है, वहाँ पर जो भाषा बोली जाती है उसे मातृभाषा व आपकी शिक्षा की भाषा और वहाँ की पुलिस शासन की भाषा को मातृभाषा बोला जाता है। चलिए राष्ट्रभाषा में हमारा सेकंड है, राष्ट्रभाषा संविधान और अदालतों की भाषा होती है। जैसे कि हमारा जो संविधान है जो अदालतों में जिस भाषा का प्रयोग किया जाता है उसे राष्ट्रभाषा कहा जाता है। मातृभाषा में हमारा थर्ड है, मातृभाषा का क्षेत्र संकुचित होता है। जो मातृभाषा होती है उसका क्षेत्र छोटा होता है, यानी कि संकुचित होता है। और राष्ट्रभाषा राष्ट्रभाषा का क्षेत्र विशाल होता है। जो राष्ट्रभाषा होती है वह बड़े प्रकार की होती है, यानी कि उसका क्षेत्र बहुत ज़्यादा विशाल होता है। मातृभाषा में हमारा चौथा है, मातृभाषा की लिपि भिन्न हो सकती है। जो मातृभाषा होती हैं उनकी लिपि यानी कि अलग अलग प्रकार की लिपि हो सकती हैं। अलग अलग जगह पर अलग अलग प्रकार की मातृभाषा का प्रयोग किया जाता है। राष्ट्रभाषा की लिपि निश्चित होती है, जो कि हमारे राष्ट्र में संविधान में जो भाषा लिख चुकी है उसकी लिपि ना कभी चेंज होती है और ना ही बदलती है। जो लिख चुकी है एक बार भाषा उसे ही राष्ट्रभाषा कहा जाता है। चलिए तो हमारा छोटा सा प्रश्न कंप्लीट होता है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर करना, ताकि उन्हें भी थोड़ी नॉलेज मिल सके, थोड़ा नॉलेज मिल सके मातृभाषा और राष्ट्रभाषा के बारे में। Thank you.